गुड मॉर्निंग बच्चों। <clears throat> आज की क्लास में हमें बातचीत करनी है क्लास इलेवेंथ के चैप्टर नंबर फोर, जिसका नाम है Chemical Bonding। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप उम्मीद करता हूँ कि इसे पूरा देखेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे, क्योंकि ये चैप्टर एक अच्छा चैप्टर है जहाँ से मैक्सिमम मार्क्स के क्वेश्चंस आने की संभावनाएँ होती हैं। इस Chemical Bonding में जो भी हम आपको पढ़ाएँगे आप ध्यान से सुनिएगा और खटाखट समझने का प्रयास करिएगा। अगर वीडियो की स्पीड आपको तेज लगे तो धीमा करके पढ़िएगा, क्योंकि ये रिवीजन क्लास है। उम्मीद करता हूँ कि आपको बेटर समझाऊं। आइए चलते हैं Chemical Bonding and molecular structure, important points पर भी डिस्कशन करेंगे। उससे पहले कि केमिकल बॉन्ड क्या होता है इस पर बात कर लेते हैं। केमिकल बॉन्ड में अगर हम बात करते हैं, the attractive force which holds various constituent together in different chemical species. Chemical bonding क्या है? एक तरह का अट्रैक्शन है, यानी बॉन्ड क्या है? Bond is a type of attraction between two और मोर देन टू एलिमेंट्स, यानी दो या दो से अधिक एलिमेंट के बीच में एक तरह का ये अट्रैक्टिव फोर्स होता है, एक तरह का ये अट्रैक्शन होता है, बस इतना जानना है। बेटा बॉन्डिंग के अंतर्गत ये चार थियरी आई जो हमें मेन मेन बातचीत करनी है, क्योंकि एग्जाम को पॉइंट ऑफ व्यू से ध्यान में रखते हुए हम बात करेंगे। पहला पॉइंट है कोसेल लुईस अप्रोच, क्या होता है ये? दूसरा valence electron pair repulsion theory, तीसरा वीबीटी और चौथा मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थियरी। ये चार पॉइंट पर हम बात करेंगे। कोसेल लुईस अप्रोच में ये साइंटिस्ट ने क्या बताया, इन्होंने ये कहा कि जो एटम्स के अंदर वैलेंस इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं उस वैलेंस इलेक्ट्रॉन को हम रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, यही इसके अंतर्गत बताया गया। और ऑक्टेट रूल के बारे में बताया गया कि नोबल गैस को, नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन को अटेन करने के लिए हर एटम, हर एलिमेंट क्या करता है, अपने आउटर मोस्ट शेल में आठ इलेक्ट्रॉन रखने का प्रयास करता है। कोसेल लुईस अप्रोच की इस कहानी में हमें क्या बातचीत की गई, हमें ये सिखाया जाएगा कि हम किसी भी एलिमेंट के वैलेंस इलेक्ट्रॉन को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं। किसी एलिमेंट के वैलेंस इलेक्ट्रॉन को हमें रिप्रेजेंट इस तरह से करना है कि उसके बीच में जो डिस्टेंस है, यानी मैक्सिमम डिस्टेंस पर रहे, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा दूरी पर वो इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए, बस इसका ध्यान रखना है। लुईस सिंबल इसी को हम कहते हैं। कोसेल लुईस अप्रोच के अंतर्गत जो लुईस सिंबल की बात हुई वो यही है। कहते हैं it represents the number of valence electron और outermost electron. It helps to find out the valency of element. इसी के माध्यम से वैलेंसी भी निकाल पाते हैं। अगर वैलेंसी चार तक है तो उसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन चार है और वैलेंसी भी चार होगी, और अगर वैलेंस इलेक्ट्रॉन चार से ज़्यादा होते हैं तो वैलेंसी निकालने के लिए हमें उसमें एट में से उसे माइनस करना पड़ता है। ये हमें लुईस सिंबल का सिग्निफिकेंस बताया गया। हम लुईस सिंबल के थोड़ा आगे चलते हैं तो हमने कहा Lewis symbol of carbon is ऐसे दिखाया गया, ये आपको पढ़ना है। आप कहते हैं कि कोसेल फैक्ट छोड़ दो उसको। अब हाँ, Kossel fact regarding chemical bonding, Kossel Lewis approach में Chemical Bonding का क्या कॉन्सेप्ट आया, वहीं से केमिकल बॉन्ड का जन्म हुआ। केमिकल बॉन्ड तीन तरीके के होते हैं, आयोनिक, कोवेलेंट, कोऑर्डिनेट। इसको एक बार रीड करिएगा, आपको अच्छा लगेगा।
आयोनिक और इलेक्ट्रोवैलेंट एक ही नाम है, कोई दूसरा नाम नहीं है। आयोनिक बॉन्ड हमेशा मेटल नॉन मेटल के बीच में बनता है, कैटायन एनायन के बीच में बनता है, इलेक्ट्रोपॉजिटिव इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट के बीच में बनता है। जैसे ये देखिए सोडियम एक मेटल है, इसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन वन है, क्लोरीन हमारा नॉन मेटल, इसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन सेवन है। तो सोडियम अपने एक इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, ट्रांसफर कर देगा किसको, क्लोरीन को। यहाँ से एन ए प्लस बन जाएगा और क्लोरीन एक इलेक्ट्रॉन को लेकर सी एल माइनस बनाएगा। दोनों में एक इंट्रैक्शन होगा, अट्रैक्शन होगा, उसी को हम आयोनिक बॉन्ड के नाम से जानते हैं। कोवेलेंट बॉन्ड क्या होता है, आयोनिक बॉन्ड क्या होता है, बहुत स्ट्रांग होता है, इसको आसानी से ब्रेक नहीं किया जा सकता क्योंकि ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन से ये बनाया जाता है। ठीक है, सॉलिड स्टेट में पुअर कंडक्टर होता है, गुड कंडक्टर होता है मोल्टन स्टेट में। और दूसरी बात ये बताई गई वाटर में डिजॉल्व आसानी से हो सकता है, इसकी मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट हाई होती है, क्रिस्टलाइन इन नेचर होता है, क्रिस्टल लैटिस इसमें पाया जाता है, स्ट्रक्चर कॉम्प्लेक्स होता है, पोलर सॉल्वेंट के रूप में जाना जाता है क्योंकि यह आयंस में टूट जाता है। इसी के साथ आयोनिक या इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड समाप्त होता है। दूसरे नंबर पे बात आती है कोवेलेंट बॉन्ड की। अगर कोवेलेंट बॉन्ड की बात करें तो इसमें शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन पाया जाता है, इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होती है, दो या दो से अधिक एटम आपस में इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करके कंबाइन हो जाते हैं। ठीक है, इंपॉर्टेंट फैक्ट में ये बताया गया कि sharing of an electron between the atoms. दूसरी बात ये बताई गई at least one electron to shared pair. ठीक है, अगर हम कहते हैं एक शेयर्ड पेयर में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, लेकिन अगर कम से कम एक इलेक्ट्रॉन शेयरिंग में पार्टिसिपेट करना ही चाहिए। हम कहते हैं कि अगर the combining atoms attain the outer shell noble gas, जो, जो कंबाइन हो रहे हैं यानी जो दोनों आपस में एक दूसरे से मिल रहे हैं वो नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन को अटेन करना चाहिए। ये सेकंड बात हो गई। हम कहते हैं कोवेलेंट बॉन्ड को तीन पार्ट में क्लासीफाई किया गया, सिंगल कोवेलेंट, डबल कोवेलेंट और ट्रिपल कोवेलेंट। सिंगल कोवेलेंट बेटा एक एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होती है, डबल कोवेलेंट में दो दो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होती है, ट्रिपल कोवेलेंट में तीन तीन इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होती है और मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन होता है। अगली बात बताई गई कि Lewis representation of symbol molecule यानी कि, अ, इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर जो आप पढ़ते हो वो इसी के अंतर्गत आता है। Rules of formation of Lewis structure यानी क्या रूल्स हैं उसके बारे में आपको समझाया गया। इसके बारे में बहुत ज़्यादा बातचीत नहीं करनी है, ये सिलेबस में इतना ज़्यादा नहीं है अपने यहाँ। अब हमें सीधे सीधी बात करनी फॉर्मल चार्ज के बारे में। फॉर्मल चार्ज क्या होता है अकॉर्डिंग टू लुईस स्ट्रक्चर, इसको भी छोड़ दो, फॉर्मल चार्ज अभी इसमें आपको नहीं पढ़ना है। आप पढ़िए लिमिटेशंस ऑफ ऑक्टेट रूल, ये एग्जाम में पूछा जाएगा। जो इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं वही हम आपको बता रहे हैं। ऑक्टेट रूल आपका एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसके एग्जाम में आने की भरपूर संभावना है। और ऑक्टेट रूल क्या है ये जान लो पहले। हम कहते हैं हर कोई एटम अपने नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन को अटेन करना चाहता है, अपने आउटर मोस्ट सेल में आठ इलेक्ट्रॉन रहना चाहता है, रखना चाहता है, यही ऑक्टेट रूल कहलाता है। लेकिन दूसरी बात यह है कि ऑक्टेट रूल की कमी क्या है, लिमिटेशन क्या है। तो पहले लिमिटेशन है कि उसके incomplete octet of central atom, यानी सेंट्रल एटम जो होता है कुछ ऐसे मॉलिक्यूल या कंपाउंड बने, कोवेलेंट कंपाउंड, जिनके आउटर मोस्ट सेल में इनकम्प्लीट ऑक्टेट, मतलब जिनका ऑक्टेट कंप्लीट ना हो पाया, जिनके आउटर मोस्ट सेल में आठ इलेक्ट्रॉन कंपाउंड बनाने के बाद भी नहीं हो पाए, जैसे बी एच टू है तो इसके आउटर मोस्ट में बी के चार हैं, हाइड्रोजन तो डुप्लेट बना लिया लेकिन बेरिलियम में चार है ना, तो इनकम्प्लीट हो गया। ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज का मतलब क्या होता है बेटा, जिसमें ऑड नंबर में तीन पाँच सात नौ ऐसे इलेक्ट्रॉन्स पाए जाते हैं। और तीसरा है expanded octet of central atom, यानी सल्फर है, इसके अंदर एक्सपेंड करने की क्षमता होती है ऑक्टेट को, तो ये क्या कर रहा है, एक्सपेंडेड ऑक्टेट बनाया, छह से जुड़ गया, मैक्सिमम चार तक बॉन्डिंग की केस थी, छह बॉन्ड बना लिया, तो यहाँ पर होना कितना चाहिए, आठ, ऑक्टेट की जगह बारेट बना रहा है। बारेट का मतलब समझ पा रहे हैं, यानी बारह इलेक्ट्रॉन इसके आउटर मोस्ट सेल में आ गए, और मैक्सिमम क्षमता कितनी है, आठ की, और जब बारह आ गए तो ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा। फोर्थ नंबर पे ये बताया गया कि जैसे X E F two noble gases, ठीक है, जिससे हम कभी उम्मीद नहीं करते, कहा यह गया है कि नोबल गैसेज रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करती, तो नोबल गैसेज रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करती, लेकिन जिनॉन एक नोबल गैस होकर के कंपाउंड बना रही है, यह भी एक ड्रॉबैक हो गया, लिमिटेशन हो गई ऑक्टेट रूल की। अगली बात कही गई, it does not explain the shape of molecule, किसी मॉलिक्यूल के शेप को यह एक्सप्लेन ना कर सका। अगली बात बताई गई, it does not explain the relative stability of the molecule, किसी मॉलिक्यूल की स्टेबिलिटी को भी इसके द्वारा नहीं बताया जा सका। It is totally silent about the energy of molecule, किसी मॉलिक्यूल की एनर्जी के बारे में भी कोई एक्सप्लेनेशन नहीं हो सका। इतनी कमियां थी ऑक्टेट रूल में। मेन तो ये तीन कमी थी, चौथी जिसके बेसिस पर हम सारा काम कर रहे थे उसने ही अपने आप को बदनाम कर डाला। उसने कहा कि हम नोबल गैस, हमने कहा था कि ये इसी के बेसिस पर हम बात कर रहे थे, हर कोई एलिमेंट नोबल गैस बनना चाहता है और नोबल गैस यह खुद ही रिएक्शन करना चाह रही है, तो फिर जिसके बेसिस पर पूरा मॉडल बनाया गया, जब वही सही नहीं चलेगा तो फिर मॉडल बनने की बात ही क्या है। तो ये खत्म हो गया। इसको बिल्कुल अच्छे से तैयार करिए, लिमिटेशन ऑफ ऑक्टेट रूल अच्छा टॉपिक है। अगली बात आती है लैटिस इंथैल्पी, यानी लैटिस इंथैल्पी क्या होती है, the energy required to completely separate one mole of a solid ionic compound into gaseous constituent ion, उसे लैटिस इंथैल्पी। लैटिस इंथैल्पी बेटा आयोनिक कंपाउंड में होती है, यानी किसी आयोनिक कंपाउंड को उसके आयंस में कन्वर्ट करने के लिए, यानी किसी आयोनिक कंपाउंड को हम कहते हैं कि उसके आयंस में कन्वर्ट करना या फिर उसके हम सेपरेट मोल्स में कन्वर्ट करने के लिए किसी आयोनिक कंपाउंड को या इलेक्ट्रोवैलेंट कंपाउंड को उसके गैसियस आयंस में कन्वर्ट करने के लिए जितनी एनर्जी दी जाती है वही उसकी लैटिस इंथैल्पी कहलाती है। दूसरे नंबर पे आता है बॉन्ड लेंथ। अगर हम पूछते हैं कि बॉन्ड लेंथ क्या होता है तो हम कहते हैं किसी बॉन्ड की लेंथ, यानी length of any bond is known as bond length. यानी बॉन्ड लेंथ के अंतर्गत हम क्या पढ़ते हैं कि दो न्यूक्लियाई के inter nuclear distance between the टू एटम्स या टू बॉन्डेड एटम, यानी दो बॉन्डेड एटम के बीच की जो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस होती है उसे हम बॉन्ड लेंथ कहते हैं। नैनोमीटर, पिकोमीटर, एंगस्ट्रॉम में इसको हम क्या करते हैं, मेजर करते हैं। बॉन्ड एंगल क्या होता है, इस पर शॉर्ट नोट लिखने को एग्जाम में आ जाती है। Write short note on the following, lattice enthalpy, bond length, bond angle, ऐसा क्वेश्चन आता है। The angle between the orbitals containing bonding electron pair around the central atom in a molecule or ion, यानी कि बॉन्ड एंगल का मतलब दो लाइन सेगमेंट या दो बॉन्ड के बीच का जो एंगल होता है, ये वाला, ये क्या कहलाएगा, इसी को हम क्या कहते हैं, बॉन्ड एंगल कहते हैं। अगली बात, बॉन्ड इंथैल्पी क्या होती है, लैटिस इंथैल्पी और बॉन्ड इंथैल्पी में अंतर क्या है, ये समझना है। अगर हम कहते हैं बॉन्ड इंथैल्पी क्या होती है तो ये भी जानने की बात है। बॉन्ड इंथैल्पी का मतलब होता है बेटा कि कोवैलेंट कंपाउंड कोई भी दे दिया जाए तो उसमें जिस एनर्जी से हम बॉन्ड, बॉन्ड को बनाने में या बॉन्ड को तोड़ने में जिस एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है उसे हम क्या कहते हैं, बॉन्ड इंथैल्पी कहते हैं। यानी the amount of energy required to break one mole of bond of a particular type. अब इसमें कुछ नहीं है, कुछ नहीं, आपको ये पढ़ना है कि बॉन्ड को बनाने या बॉन्ड को तोड़ने में, यानी कोवेलेंट कंपाउंड के बीच के बॉन्ड को ब्रेक करने के लिए जिस एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है उसे हम बॉन्ड इंथैल्पी कहते हैं। किलो जूल पर मोल में इसको बताया गया है, depends on following factor. Size of bonded atom पर डिपेंड करती है कि बॉन्ड एनर्जी कितनी होगी, बॉन्ड लेंथ पर डिपेंड करती है और नेचर ऑफ बॉन्ड पर डिपेंड करती है कि बॉन्ड एनर्जी कितनी होगी। ये बॉन्ड इंथैल्पी का कॉन्सेप्ट है। इसी में एक प्यारा सा टॉपिक आता है bond dissociation enthalpy. Actually bond enthalpy जो होती है वो बनाने की या तोड़ने में लगने वाली एनर्जी को बोलते हैं, लेकिन जो बॉन्ड डिसोसिएशन इंथैल्पी होती है वो बॉन्ड को तोड़ने में जो एनर्जी लगती है उसे हम बॉन्ड डिसोसिएशन इंथैल्पी कहते हैं। अगला टॉपिक है बॉन्ड ऑर्डर। हमने कहा बॉन्ड ऑर्डर क्या होता है, अगर इसकी बात की जाए तो जरा सुनिएगा बॉन्ड ऑर्डर क्या होता है। बेटा बॉन्ड ऑर्डर की अगर हम बात करते हैं तो हम कहते हैं the number of bond between the two atoms in a molecule is known as bond order. यानी कि दो एटम, यानी से दो एटम आपको दे दिए जाए, उनके बीच में कुल कितने बॉन्ड बन रहे हैं, यही उसका बॉन्ड ऑर्डर कहलाता है। यानी कि जैसे O2 है तो O2 में कितना बॉन्ड है, दो, तो उसका बॉन्ड ऑर्डर दो हो गया। F2 है तो उसमें कितना बॉन्ड है, एक, तो उसका बॉन्ड ऑर्डर एक हो गया। यानी number of bond present between the molecule, between the atoms of a molecule is known as bond order. Bond order को पढ़ने का और भी आगे तरीका है, लेकिन अभी बॉन्ड ऑर्डर ऐसे ही जानिए। रेजोनेंस क्या होता है, आपने पढ़ा है कि अगर हम लुईस स्ट्रक्चर फेल हो गया, यानी a single Lewis structure fails to explain on the characteristics of the molecule to explain, कहा यह गया कि लुईस स्ट्रक्चर फेल हो गया किसमें, करेक्टरिस्टिक, किसी मॉलिक्यूल की करेक्टरिस्टिक्स को बताने में, तब जाकर के हम रेजोनेंस ले आए। और रेजोनेंस एक ऐसा टॉपिक है जिसके बेसिस पर हम किसी भी एटम की, कि, किसी भी मॉलिक्यूल की हम क्या करते हैं, स्टेबिलिटी के बारे में बता सब, बता पाते हैं। यानी maximum number of resonating structures have मोर स्टेबिलिटी, यानी जितने ज़्यादा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर होंगे उतनी ही स्टेबिलिटी होगी। Structure must have same position of the atoms. Structure में ज्ञान की बातें किया है। जैसे देखो ये है, तो आप इस डबल बॉन्ड को इधर रखे, इसको इधर रखे, इसको इधर कर दो, इसको इधर कर दो, तो ये क्या हो जाएगी, इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हो गया। इसी तरह से हम इसके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स को बनाते हैं, ठीक है। पढ़े होगे तो बेटा खटाखट समझ में आएगा। बेंजीन के रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ये और ये दोनों आपस में रेजोनेंस है, ठीक है। बेंजीन के रिस्पेक्ट में ये केकुले स्ट्रक्चर है, ठीक है, ये देवार स्ट्रक्चर है, दो तरह के स्ट्रक्चर्स बनाए गए। फिर लास्ट में रेजोनेंस हाइब्रिड है, ये बताता है कि ये रेजोने, ये जो पाई बॉन्ड है आपका ये रोटेट होता है, तो ये इस प्रकार से हम इसको समझ पाते हैं। अगली बात आती है रेजोनेंस एनर्जी की। क्या होती है रेजोनेंस एनर्जी? कहते हैं difference energy between the hybrid and the most stable resonating structure in the resonance energy of a molecule. कहते हैं कोई भी मॉलिक्यूल आपको दे दिया जाता है तो उसका जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है और जो उसका स्टेबल, मतलब कि हाइब्रिड स्ट्रक्चर और जो स्टेबल फॉर्म है उसके बीच के एनर्जी गैप को, एनर्जी डिफरेंस को ही हम रेजोनेंस एनर्जी कहते हैं। Polarity of bond, polarity of bond बड़ा जोरदार टॉपिक है। आपको पहले भी बताया चुका है कि पोलर क्या होता है और नॉन पोलर क्या होता है। अगर ये आपको जानना है, पोलैरिटी का मतलब पोलर और नॉन पोलर की कहानी हमें समझाई जाएगी। पोलर क्या होता है, जिसमें डेल्टा ई एन की वैल्यू जीरो से ज़्यादा होती है वो पोलर बॉन्ड कहलाता है, जिसमें डेल्टा ई एन की वैल्यू जीरो होती है वो नॉन पोलर बॉन्ड कहलाता है। तो एक पोलर होता है, एक नॉन पोलर होता है। डेल्टा ई एन की वैल्यू जीरो से ज़्यादा है तो पोलर हो जाएगा, डेल्टा ई एन की वैल्यू जीरो से कम है या जीरो है, जीरो से कम नहीं, अगर जीरो है तो वह पोलर होगा, वह नॉन पोलर होगा। पोलर में डेल्टा ई एन की वैल्यू जीरो से ज़्यादा होगी और नॉन पोलर अगर होगा यानी कोवेलेंट मॉलिक्यूल होगा तो उसमें डेल्टा ई एन की वैल्यू जीरो होगी, ठीक है। ये बात आपको ध्यान रखना है। जैसे आप देखिए नॉन पोलर कोवेलेंट बॉन्ड में एच टू और सी एल टू दिया, एच और एच के बीच में इलेक्ट्रॉन पेयर लगा दिया, लगाया कि नहीं लगाया? अगर ये इलेक्ट्रॉन पेयर लगा दिया तो ये बीचों बीच है, क्योंकि ना ये खींचेगा ना ये खींचेगा, कोई भी यहाँ खींच नहीं पाएगा, इसलिए ये इस प्रकार से दिया जाएगा सी एल और ये ऐसे हो गया, ऐसे हो गया, तो ये हमारा इस प्रकार से हो गया। इस प्रकार से हम एच टू और सी एल टू को आसानी से पढ़ पाते हैं, समझ पाते हैं। शायद ये बात आपको समझ में आ जानी चाहिए, और अगर ये बात आपको समझ में आ गई होगी तो बहुत अच्छी बात है। दूसरे नंबर पे हम पोलर कोवेलेंट बॉन्ड की कहानी पढ़ते हैं। अब देखो, अगर इन हेटेरोएटॉमिक मॉलिक्यूल की बात करते हैं, हेटेरोएटॉमिक मतलब दोनों एटम्स डिफरेंट होने चाहिए, जैसे एच सी एल है, एच एफ है, ये सभी क्या है, हेटेरोएटॉमिक मॉलिक्यूल के अंतर्गत आते हैं। तो ये क्या कहलाता है, यह कोवेलेंट बॉन्ड की कहानी बताई जाती है। तो पोलर डाइपोल मोमेंट अगला टॉपिक है। हमने आपको पोलर कोवेलेंट बॉन्ड और नॉन पोलर कोवेलेंट बॉन्ड समझा दिया। पोलर किसे कहते हैं, नॉन पोलर किसे कहते हैं, ये दोनों बात आपके समझ में आ जानी चाहिए। हम कहते हैं अगली बात डाइपोल मोमेंट के बारे में कि डाइपोल मोमेंट क्या होता है, जरा सुनिएगा। The product of the magnitude of the charge and the distance between the Q into D की बात की गई है। ये फॉर्मूला याद रखना, क्यू इंटू आर, ठीक है, डाइपोल मोमेंट के बारे में, ठीक है। और बाकी हम्म, ये एच एफ, ये क्या बताता है बेटा, जिसकी इलेक्ट्रोनिगेटिविटी ज़्यादा होती है उसकी तरफ हेड होता है, जिसकी निगेटिविटी कम होती है उसकी तरफ टेल होता है। ये बात इसमें बताई गई, ठीक है। डायपोल मोमेंट की यही कहानी। डायपोल जीरो कब होता है वो समझाया गया, जैसे ये हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन है। अब इसमें क्या है, ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनिगेटिविटी ज़्यादा है, ऑक्सीजन किसमें भी ज़्यादा है, ये दोनों इधर आ गया और इसको हम आगे से क्या कर देते हैं, बैलेंस कर देते हैं, ठीक है। बस इतनी सी बात इसमें समझना है। फजान रूल एग्जाम में आएगा, इसको आप याद कर लीजिएगा, जो आपको यहाँ दिखाई दे रहा है इसको आपको याद करना है। फजान रूल कैसे आएगा जरा सुनिएगा। The covalent bond have some partial ionic character and ionic bond also have partial covalent character. यानी कि ये बात आपको मालूम होना चाहिए, किसी आयोनिक बॉन्ड के अंदर कोवेलेंट करेक्टर होता है और किसी कोवेलेंट बॉन्ड के अंदर आयोनिक करेक्टर भी पाया जाता है, ये बात आपको मालूम होनी चाहिए। यानी कोई भी आयोनिक बॉन्ड है तो उसके अंदर कोवेलेंट करेक्टर होगा, कोई भी कोवेलेंट बॉन्ड है तो उसके अंदर आयोनिक करेक्टर होगा। ये दोनों बात फजान रूल के अंतर्गत ही बताई गई थी, यानी कि आयोनिक और कोवेलेंट करेक्टर की जो कहानी बताई गई वो इसी के बेसिस पर है। फजान रूल नोट्स में दिया गया, एक बार इसे रीड जरूर करिएगा, क्वेश्चन आ सकता है क्योंकि बहुत बड़ा है तो इस वीडियो में पढ़ाना मुश्किल है, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे पॉइंट्स इसमें दिए गए हैं, नोट्स आपके सामने है, एक बार इसे रीड कर लेंगे तो उम्मीद करता हूँ कि आपको बेटर समझ में आएगा। ये फजान रूल की कहानी हो गई, एप्लीकेशन भी फजान रूल का आपको पढ़ना होगा, ठीक है। अब वो इंपॉर्टेंट टर्म्स की बात कर रहे हैं जो हमें पढ़ने हैं। Valence electron pair repulsion theory, ये क्या बताया गया, कोसेल, इसमें आपको एक्सप्लेन किया गया शेप ऑफ मॉलिक्यूल के बारे में बताया गया, predict the shape of molecule. Sidgwick and Powell ने इसके बारे में बताया। मेन पोस्टुलेट्स क्या हैं, मेन पोस्टुलेट्स में केवल ये याद रखिए, लोन पेयर लोन पेयर में जो रिपल्सन होता है वो सबसे ज़्यादा होता है in comparison to lone pair bond pair. Bond pair bond pair में सबसे कम रिपल्सन होता है, ये बात बताई गई। और हम इसकी ज्योमेट्री की बात करेंगे कि इसकी ज्योमेट्री क्या होगी, कैसे होगी, उसके बारे में पढ़ना था, ठीक है। और इसके बारे में आपको याद ही करना है, इसमें कोई और कंडीशन नहीं, नहीं ए बी टू ई दी गया। अगर हम इसकी बात करते हैं, ये तो एक बताया गया, कहा गया geometry of molecule in which central atom has no lone pair. अगर लोन पेयर नहीं होगा तो ये क्या बनेगा, अगर दो बॉन्ड पेयर है तो ए बी टू ऐसे बन जाएगा। हम कहते हैं नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पेयर अगर तीन है तो ये आपका ऐसे बन जाएगा, ती, तीसरे में क्या हो जाएगा, ये आपका ऐसे बन जाएगा, चौथे में क्या होगा, ये ऐसे बन जाएगा। बेटा वो इसको देख लो जो यहाँ पर दिया गया पाँच छः तरीके, बस इतने में ही आपकी गाड़ी चल जाएगी। ये क्या है, लोन पेयर और बॉन्ड पेयर अगर दोनों होगा, जैसे दो बॉन्ड पेयर है एक लोन पेयर है, तो ये लोन पेयर इस बॉन्ड पेयर को क्या करेगा, रिपेल करेगा। ये होना लीनियर था लेकिन लीनियर होगा नहीं, क्योंकि दोनों लोन पेयर इस बॉन्ड पेयर को रिपेल कर देंगे तो इसका शेप क्या हो जाएगा, बेंट हो जाएगा। अगर यहाँ पर एक लोन पेयर है, तीन बॉन्ड पेयर है, तो ये रिपेल करेगा तो ये और कम हो जाएगा, इसे टेट्राहेड्रल कहेंगे, पिरामिडल हो जाएगा। ये हमारे दो लोन पेयर हैं, ए बी टू टेट्राहेड्रल हो जाएगा तो बेंट शेप हो जाएगा। तो ये आपको याद करना होगा कैसे ये चलेगा।
ठीक है, ड्रॉबैक लुईस अप्रोच का यहाँ पर दिया गया है, क्या होता है ड्रॉबैक वैलेंस इलेक्ट्रॉन पेयर रिपल्सन का यहाँ पर दिया गया है। सिंपल मॉलिक्यूल को इन्होंने एक्सप्लेन किया लेकिन बाकी को एक्सप्लेन नहीं कर सके, इसीलिए बाद में वैलेंस बॉन्ड थियरी और मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थियरी आई। मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थियरी को हिटलर और लंदन ने बताया, कैसे बताया इन्होंने, क्या कहा वैलेंस बॉन्ड थियरी को इन्होंने बताया। इन्होंने कहा जैसे एक एटम ये है, एक एटम ये है, तो इसमें रिपल्सिव और अट्रैक्टिव दोनों फोर्स पाए जाते हैं। अट्रैक्टिव फोर्स क्या होता है और रिपल्सिव क्या होता है ये समझना होगा। अगर हम रिपल्सिव फोर्स की बात करते हैं तो रिपल्सिव फोर्स दोनों इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन के बीच में रिपल्सिव होता है, न्यूक्लियस न्यूक्लियस के बीच में रिपल्सिव होता है, न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन के बीच में क्या होता है रिपल्सिव होता है, न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन के बीच में क्या होता है रिपल्सिव होता है। यानी कि हम कह सकते हैं ये अट्रैक्टिव फोर्स है और ये रिपल्सिव फोर्स है। तो जब अट्रैक्टिव फोर्स रिपल्सिव फोर्स से ज़्यादा हो जाएगा तभी क्या होगा, स्ट्रांग बॉन्डिंग होगी। अगर अट्रैक्टिव फोर्स रिपल्सिव फोर्स से कम होता है तो बॉन्ड सही नहीं बनेगा, ये बात आपको ध्यान रखनी है। उसके बाद ऑर्बिटल ओवरलैप कॉन्सेप्ट है, ठीक है, इसको आपको नहीं पढ़ना है क्योंकि इसको पढ़ोगे तो कंफ्यूज हो जाओगे, एग्जाम करीब है। टाइप्स ऑफ ओवरलैपिंग में जरा देखिए, ओवरलैपिंग हमारे यहाँ कितने तरह की है जरा इस पर समझिएगा। हमारे यहाँ ओवरलैपिंग जो पाई गई है वो एक एक्सियल ओवरलैपिंग होती है, एक साइड वाइज ओवरलैपिंग होती है। एक्सियल ओवरलैपिंग में S S overlapping, S P overlapping, P P overlapping होती है। जैसे ये एस ऑर्बिटल, ये एस, तो ओवरलैप्ड रीजन ज़्यादा है तो इसलिए सिग्मा बॉन्ड बनेगा। ये एस ये पी ओवरलैपिंग हुई, ओवरलैप्ड रीजन ज़्यादा है तो ये सिग्मा बॉन्ड बनेगा, तो ये एस एस हो गई। पी पी में देखो ये पी ये पी ये ओवरलैपिंग हुई, ओवरलैप्ड रीजन ज़्यादा है तो पी पी ओवरलैपिंग हुई, सिग्मा बॉन्ड बनेगा। साइज वाइज ओवरलैपिंग में क्या होता है, साइड वाइज में ऐसे ओवरलैप्ड तो ओवरलैप्ड रीजन कम है तो यहाँ पाई बॉन्ड बनेगा। नेचर ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड देखिए, सिग्मा बॉन्ड और पाई बॉन्ड दो होता है। सिग्मा बॉन्ड एक्सेस ओवरलैपिंग से बनता है, बहुत स्ट्रांग होता है, और पाई साइड वाइज ओवरलैपिंग से बनता है, वो वीक होता है। सिंगल बॉन्ड में एक सिग्मा होता है, डबल बॉन्ड में एक सिग्मा एक पाई होता है, ट्रिपल बॉन्ड में एक सिग्मा दो पाई बॉन्ड पाए जाते हैं। आपको सिग्मा और पाई गिनना भी आना चाहिए। अगली बात है हाइब्रिडाइजेशन के बारे में। अगर हम हाइब्रिडाइजेशन की बात करते हैं, ये क्वेश्चन ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, दोनों सिग्मा और पाई की जानकारी होगी तभी हाइब्रिडाइजेशन में बात हो पाएगी। अगर हम हाइब्रिडाइजेशन की बात करते हैं तो क्या बात करते हैं, हाइब्रिडाइजेशन में हम ये पढ़ते हैं कि कैसे, केवल इस पर जो इतनी ज्ञान की बातें लिखी गई इस पर फोकस ना करके आप केवल ये जानिए हाइब्रिडाइजेशन निकालते कैसे हैं। आपको एक रूल पता होना चाहिए, रूल्स टू कैलकुलेट हाइब्रिडाइजेशन, ठीक है। वीबीटी की लिमिटेशन दी गई है, याद कर लीजिएगा बेटा क्योंकि सब कुछ पढ़ा पाना मुश्किल है। हम कह रहे हैं कि अगर कैलकुलेट हाइब्रिडाइजेशन, हाइब्रिडाइजेशन के रूल्स क्या हैं, कैसे कैलकुलेट करोगे। Count sigma bond, count lone pair electron. आपको क्या करना है, सिग्मा बॉन्ड और लोन पेयर इलेक्ट्रॉन काउंट करना है, सिग्मा और लोन पेयर को ऐड कर लेना है और उसी के बेसिस पर उसका हाइब्रिडाइजेशन बता देना है। जैसे ये सी एच फोर है, अब यहाँ देखो एक दो तीन चार, यहाँ से क्वेश्चन बनता है एक दो तीन चार, सिग्मा कितना हो गया, चार सिग्मा हो गया, और चार सिग्मा है तो इसे हम क्या कहेंगे, चार सिग्मा बॉन्ड हो गया तो इसे हम एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन कहेंगे, क्योंकि एस में एक होता है और पी में तीन होता है ऑर्बिटल, तो एस वन हो गया, पी थ्री हो गया, तो एस पी थ्री हो गया। यहाँ देखो सी सी एल फोर तो कितने से जुड़ा है, चार से, कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा, एस पी थ्री हो जाएगा। यहाँ देखो इस तरह का क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, C S three C triple bond C H. अब देखो ये हाइड्रोजन कितने हैं, तीन कनेक्टेड है, तो तीन एक चार क्या हो जाएगा, एस पी थ्री हो गया। ये तीन है, ये ट्रिपल बॉन्ड है तो एक सिग्मा है इसमें, और एक सिग्मा इधर से, तो दो सिग्मा हो गया तो एस पी हो गया। ये एक सिग्मा है, एक हाइड्रोजन इधर से सिग्मा से कनेक्टेड है तो ये भी एस पी हो गया। इस प्रकार से जैसे C H two double bond C H two, ये कार्बन दो हाइड्रोजन है तो दो सिग्मा हो गया, ये डबल बॉन्ड है तो एक सिग्मा हो गया इसमें, तो तीन हो गया तो ये एस पी टू, वही तीन यहाँ भी तो ये एस पी टू। इस प्रकार से हम हाइब्रिडाइजेशन को कैलकुलेट आसानी से कर पाते हैं। ये हाइब्रिडाइजेशन को कैलकुलेट करने की विधि बताई गई। ये मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थियरी की कहानी है, जरा सुनिएगा। एमओटी के पास हम चलते हैं और देखते हैं क्या है एमओटी के अंतर्गत, इसके बारे में हम आपको बताते हैं। अगर हम एमओटी की बात करें तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थियरी के अंतर्गत हम क्या पढ़ेंगे, जरा सुनिएगा। मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थियरी में हम क्या पढ़ते हैं इसके बारे में अगर हम आपको बताएँ तो सबसे पहले चीज़ ये एनर्जी लेवल डायग्राम याद होना चाहिए आपको, ठीक है। अगर एनर्जी लेवल डायग्राम आपको मालूम होगा तो बहुत अच्छी बात है। कहते हैं अप टू एन टू, अगर एन टू तक, एन टू का मतलब बेटा एक नाइट्रोजन में सात इलेक्ट्रॉन, एन टू मतलब चौदह, चौदह इलेक्ट्रॉन तक हमें ये रूल लगाना है। फोर्टीन इलेक्ट्रॉन से जब हम ऊपर जाएँगे तो हमें ये रूल लगाना है, ठीक है। ये रूल और ये रूल दोनों याद रखना है। बॉन्ड ऑर्डर का फॉर्मूला है half N B minus N A, N B मतलब B M O minus A B M O, N B मतलब number of bonding molecular orbital minus number of anti bonding molecular orbital. ये जो स्टार वाले हैं ये सभी ए बी एम ओ हैं, यानी कि एंटी एंटी मॉलिक्यूलर बॉन्डिंग वाले हैं। और जो बी एम ओ का मतलब है जो स्टार जिसमें नहीं लगा है, जो नॉर्मल वाले हैं, ये सभी क्या है, ये बी एम ओ हैं। तो आपको क्या करना है, बी एम ओ का इलेक्ट्रॉन गिनना है और एंटी बी एम ओ का इलेक्ट्रॉन गिनना है। तो बी एम ओ में से एंटी बी एम ओ को, ए बी एम ओ को घटा देना है। जैसे एग्जांपल कैसे हम करेंगे क्वेश्चन, जैसे देखिए एच टू मॉलिक्यूल है। अब एच टू मॉलिक्यूल में हाइड्रोजन एच टू है तो एच टू में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, दो, दो होंगे, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ये चौदह से कम वाला रूल लगाएँगे। हमने कहा sigma one S two, sigma star one S zero, इसका मतलब वन एस टू का मतलब ये हुआ कि इसमें इलेक्ट्रॉन ए बी एम ओ में आया, ए बी एम ओ खाली रह गई। क्यों? क्योंकि चार होता तो ए बी एम ओ में इलेक्ट्रॉन जाता, या तीन होता तब भी जाता, लेकिन ये क्या है, एच टू है, तो बी एम ओ में दो गया लेकिन ए बी एम ओ खाली रह गई। तो बी ओ जब बॉन्ड ऑर्डर निकालते हैं तो हाफ <coughs> N B minus N A की है, तो एन बी में ये जो इलेक्ट्रॉन ऊपर ये है, ये इलेक्ट्रॉन है, <coughs> तो इसमें कितना इलेक्ट्रॉन है, दो। ए बी एम ओ में कितना है, जीरो, तो टू माइनस जीरो जीरो, तो one by two into two कितना आया, वन, जिसका मतलब बॉन्ड ऑर्डर वन है। और वैसे भी एच टू में हाइड्रोजन सिंगल बॉन्ड से ही तो हाइड्रोजन से कनेक्टेड होता है, यानी कि अगर हम एच टू मॉलिक्यूल की बात करते हैं तब भी हम बॉन्ड ऑर्डर वन जानते हैं, और ऐसे देखेंगे तब भी हम बॉन्ड ऑर्डर वन जानेंगे, ठीक है। ये इसका एनर्जी लेवल डायग्राम है। वन एस यानी कि ये जो बी एम ओ होती है इसकी एनर्जी कम होती है, ए बी एम ओ की ज़्यादा है, इसको नीचे कर दिया, इसको ऊपर कर दिया, अब इसमें दो इलेक्ट्रॉन भर दिया, ये खाली रह गई, बस ऐसे ही इसको करते हैं। टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन चार हैं अगर, तो sigma one S two sigma star one S two, तो इसमें दो इलेक्ट्रॉन पहले में दो बाद में हो गए, half two minus two into zero होगा, सॉल्व कर लिए तो ऐसे बन गया, बी एम ओ है ये बी एम ओ, ऐसे करके हम इसे सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। लास्ट स्टेप में अगर फोर्टीन से ऊपर जाना है तो हम क्या करेंगे, अब एबव फोर्टीन वाला रूल हमें लगाना होगा। अगला लास्ट टॉपिक है हाइड्रोजन bonding इस चैप्टर का। वो क्या है, हाइड्रोजन bonding को हम कैसे पढ़ते हैं। The attractive force which binds hydrogen atom of one molecule to the electronegative atom of another molecule, उसको हम क्या कहते हैं, हाइड्रोजन bonding कहते हैं। सिंपल सा समझो रूल कि हाइड्रोजन जब फ्लोरीन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन जैसे हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट के साथ बॉन्ड बनाता है तो वही हाइड्रोजन bonding कहलाता है। यानी जब hydrogen highly electronegative element fluorine, oxygen या नाइट्रोजन के साथ कनेक्टेड होता है या कनेक्ट होता है तो उसी को हम हाइड्रोजन bonding के नाम से जानते हैं। हाइड्रोजन bonding दो तरह की होती है, एक इंटरमॉलिक्यूलर होती है, एक इंट्रामॉलिक्यूलर होती है। इंटरमॉलिक्यूलर में हाइड्रोजन एटम इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट के साथ, जैसे ऐसे H F molecule, H F molecule, H F. अब यहाँ डेल्टा ई एन की वैल्यू ज़्यादा है, जीरो से ज़्यादा है, तो ये पार्शियल पॉजिटिव हो गया, partial negative, partial positive, partial negative, partial positive, partial negative, और इनमें क्या होगा, एक वीक अट्रैक्शन हो जाएगा। इसी के बेसिस पर हम इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन bonding को समझ पाते हैं। शायद उम्मीद करता हूं कि बात आपको समझ में आ गई होगी। दूसरे नंबर पे आता है इंट्रामॉलिक्यूलर हाइड्रोजन bonding. इसमें एक ही मॉलिक्यूल के डिफरेंट एटम होते हैं, इसमें डिफरेंट मॉलिक्यूल में बनता है, इसमें एक ही मॉलिक्यूल के अलग-अलग एटम आपस में बनाते हैं। देखिए फ्लोरीन और हाइड्रोजन आपस में अट्रैक्ट हो रहे हैं, फ्लोरीन और हाइड्रोजन आपस में अट्रैक्ट हो रहे हैं, लेकिन आर्थोनाइट्रोफिनॉल के ऑक्सीजन से हाइड्रोजन अटैच हो रहा है, ओ और एच के बीच में हाइड्रोजन bonding बन रही है, इसे हम इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन bonding कहते हैं और इसको इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन bonding कहते हैं। तो यानी दो तरह की हाइड्रोजन bonding इसमें पाई जाती है और इसी के साथ ये चैप्टर आपका समाप्त हो गया। यानी कि आपको अगर इंपॉर्टेंट टर्म्स की बात करें तो एक हाइड्रोजन bonding, एक बॉन्ड ऑर्डर कैलकुलेट करना आना चाहिए, दूसरा शॉर्ट नोट आपको, हाँ सुनो, एक तो रूल्स देख लो, शुरू से बता देता हूँ क्या इंपॉर्टेंट है।
देखो ये है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये है, ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है। टाइप्स ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड में बॉन्ड की जानकारी आपको थोड़ी होनी चाहिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो अगली बात बेटा, आपको मॉलिक्यूल बनाना आना चाहिए। अगली चीज़ आपको ये सब नहीं जरूरी, हाँ लिमिटेशन ऑक्टेट रूल की पता होनी चाहिए। Lattice enthalpy, bond enthalpy, bond angle, इन पे शॉर्ट नोट पूछा जा सकता है, इसको आप तैयार करके रखेंगे। बॉन्ड इंथैल्पी, बॉन्ड ऑर्डर आपको मालूम होना चाहिए। रेजोनेंस स्ट्रक्चर एक दो बनाने आने चाहिए, जैसे एग्जांपल में दो तीन दिए गए हैं तो किसी का रेजोनेंस स्ट्रक्चर भी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। पोलैरिटी ऑफ बॉन्ड में नॉन पोलर और पोलर कोवेलेंट बॉन्ड की जानकारी आपको होनी चाहिए। उसके बाद फजान रूल के बारे में आपको पता होना चाहिए कि फजान रूल का स्टेटमेंट क्या था, ये भी बात आपको मालूम होनी चाहिए, ठीक है। फजान रूल के बाद valence shell electron pair repulsion theory का आपको ड्रॉबैक मालूम होना चाहिए। जैसे इसमें से, इसमें से क्या आ सकता है, यानी कि अगर इसमें से आएगा valence electron pair repulsion theory से किसी मॉलिक्यूल का शेप आपसे पूछा लिए पूछा जा सकता है, उसका हाइब्रिडाइजेशन आपसे पूछा जा सकता है, इस तरह का क्वेश्चन इससे आ सकता है। ड्रॉबैक सबका पढ़ लीजिए, लुईस अप्रोच चाहे वैलेंस इलेक्ट्रॉन पेयर का हो, किसी का भी ड्रॉबैक मत छोड़िएगा, सबका ड्रॉबैक पढ़ लीजिए, क्योंकि ड्रॉबैक के आने की संभावनाएँ ज़्यादा होती हैं, ठीक है। हाँ, अगली बात, सिग्मा पाई की पूरी जानकारी होनी चाहिए, सिग्मा पाई काउंट करना आना चाहिए और सिग्मा पाई के बेसिस पर हाइब्रिडाइजेशन आप निकाल लें, ये आपकी पहली प्रायोरिटी होनी चाहिए, क्योंकि हाइब्रिडाइजेशन से क्वेश्चन आता ही आता है। हाइब्रिडाइजेशन के बाद बॉन्ड ऑर्डर कैलकुलेट करना आना चाहिए और हाइड्रोजन बॉन्डिंग में कभी-कभी क्वेश्चन आता है कि इस पर एक शॉर्ट नोट लिखिए, इतनी बात आपको मालूम होनी चाहिए, ठीक है। ओवरऑल ये चैप्टर आपका खत्म हो गया है। हम उम्मीद करते हैं कि आपको बेटर समझा पाए होंगे। और बेटा जो जो चीज़ हम इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताए हैं, नोट्स आपके सामने हैं और अब इसमें संशय का विषय नहीं है। आप इस नोट्स को देख करके अच्छे से तैयार कर लें, ये आपकी पहली प्रायोरिटी होगी और हम उम्मीद करते हैं कि आप इसे फॉलो भी करेंगे, ठीक है। बहुत कम समय में हमने इसको रिवाइज करा दिया है। आपको ध्यान इस बात का देना है कि एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये चैप्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कुछ बॉन्ड ऑर्डर के क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिए, जितनी शॉर्ट नोट हैं उन सभी शॉर्ट नोट पर थोड़ा सा वर्क करिए, उसको याद कर लीजिए। साथ ही साथ आप हाइब्रिडाइजेशन निकालने की प्रैक्टिस कर लीजिए एक दो तीन क्वेश्चंस में, ठीक है। हाइब्रिडाइजेशन के साथ साथ भी आपको वर्क करना होगा कि जैसे कोई भी कंपाउंड दिया जाए तो उसका हाइब्रिडाइजेशन कैसे होगा, क्या होगा, उसकी भी जानकारी आपको होनी चाहिए। इन सभी विषयों पर बातचीत करते हुए हम ये चैप्टर अब ख़त्म करेंगे। तो आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये चैप्टर जानदार, जोरदार और बहुत अच्छा समझ में आया होगा और आप एग्ज़ाम में अच्छा करके आएंगे। बाकी लगभग लगभग हमने सारे चैप्टर की वीडियो अपलोड कर दी है, इसको एक रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको अपलोड किया गया। आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। Good night to all of you. Today class is over. Thank you, all the best.